मित्रों जय सिया राम। मित्रों Hindu jeevan gyan channel में हम लोगों ने नौ ग्रहों के शांति के उपाय का एक सीरीज शुरू किया है, एक खंड शुरू किया है, जिसमें हमने अपने जिसमें हम नीचे से शुरू कर रहे हैं। अमूमन सूर्य से शुरू करते हैं, मैं के, मैंने केतु से शुरुआत की है और पिछली वीडियो जो केतु पे हमने डाली है, इसके बाद आज राहु के शांति का प्रयोग और किस तरह से राहु की शांति करेंगे, इस पे हम लोग बात करेंगे। मित्रों आपको पता है कि राहु का मंत्र क्या है। अर्धकायम महावीर्यम चंद्रादित्य विमर्दनम सिंहिका गर्भ संभूतम तम राहुम प्रणमाम्यहम। काया तो आधा है, लेकिन चंद्र और आदित्य का भी मान मर्दन करते हैं, तो हम और आप क्या चीज़ हैं, सिंहिका के पुत्र हैं। तो राहु की शांति बहुत ज़रूरी है कुंडली में, और अगर राहु बलवान हो गए कुंडली में तो आप सोच नहीं सकते कि किस तरह का राजयोग देते हैं, किस तरह का मान प्रतिष्ठा देते हैं। इसलिए राहु के उपाय पर फोकस करिए। अगर आपके राहु बहुत अच्छे हैं तो बहुत कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, वो मैं बाद में बताऊंगा। अगर राहु दिग्बली नहीं है, राहु मजबूत नहीं है, तो उनकी शांति के लिए आपको कौन से उपाय करने हैं, आज उसका चर्चा करते हैं। मित्रों सबसे पहले तो आप बुधवार को, बृहस्पतिवार को या शनिवार को नीला, काला या भूरे रंग का कपड़ा दान करें किसी गरीब को। कम से कम इतना वस्त्र हो कि उसका कोई भी कुर्ता, पैजामा, पैंट, शर्ट हो जाए उसको। मित्रों अनाज में आप जौ, पीली सरसों या सप्त धान्य का दान कर सकते हैं, लेकिन यह दान आप मंदिर में करेंगे। मित्रों तीसरा उपाय जो मैं आपको बताना चाहता हूं कि rahu shanti किसी योग्य पुरोहित से आप करवा सकते हैं। राहु का जो तांत्रिक मंत्र है उससे कोई भी पुरोहित जो जानकार होंगे वो आपकी rahu shanti कर देंगे। मित्रों चौथा उपाय यह है कि वजन का दसवां हिस्सा लकड़ी का कोयला किसी बहते जल में किसी योग्य पुरोहित के निर्देशानुसार और उनके सानिध्य में बहते जल में प्रवाहित करें। इससे आपका राहु बहुत शांत होगा। इसके अलावा मित्रों आप बुधवार को, बृहस्पतिवार को और शनिवार को चंदन का इत्र लगाइए, क्योंकि राहु सर्प हैं और चंदन के पेड़ में ही सर्प लिपटता है, लेकिन चंदन पे विष नहीं चढ़ता। तो आप चंदन का इत्र लगाइए, राहु के दुष्प्रभाव आपके ऊपर नहीं होंगे। इसके अलावा मित्रों आप गोमेद धारण कर सकते हैं दाहिने हाथ की मध्यमा में, या आप गोमेद दान भी कर सकते हैं। तो इस तरह आप राहु का उपाय करके देखिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। मैंने आपसे कहा था कि अगर राहु आपके मजबूत हैं तो सिर्फ आप एक माला रांग राहवे नमः, ओम रांग राहवे नमः का जप कीजिए शनिवार को, या राहु कवच का पाठ करिए, आपको बहुत लाभ मिलेगा। करके देखिए, बहुत अच्छा लगेगा। और मित्रों आज आपके चैनल का दो महीना पूरा हुआ है तो आपसे बस एक गुजारिश है कि मैक्सिमम से मैक्सिमम हमारे इस ज्ञान को मैक्सिमम हिंदुओं तक स्प्रेड कीजिए। अगर हमारे धर्म में कोई एथिस्ट है, आप उसे धर्म की मुख्य धारा से जोड़ने का प्रयास कीजिए और कोशिश कीजिए कि हिंदू धर्म की पताका सदैव लहराती रहे। जय सिया राम।